Hello friends, this is Prabhat Kumar Prasad, welcome to GATE Academy Plus channel. अभी तक हम लोगों ने engineering graphics में जो पार्ट हमने कवर किया है वो है आपका मॉड्यूल वन और मॉड्यूल टू। आज से स्टार्ट करेंगे हम लोग मॉड्यूल थ्री, ठीक है। तो हम लोग आज से स्टार्ट करेंगे मॉड्यूल थ्री। <clears throat> मॉड्यूल थ्री में, अब मॉड्यूल थ्री में बात यह है कि हम लोग को टॉपिक पहले सबसे पहले टॉपिक पढ़ना क्या है। तो सबसे पहले टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे, अभी तक क्या पढ़े थे हम लोग ने, पॉइंट प्रोजेक्शन पढ़े थे, लाइन प्रोजेक्शन पढ़े थे और Plane Projection पढ़े थे। तो पॉइंट से हमारा लाइन बना, लाइन से हमारा प्लेन बना। अब प्लेन के बाद हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है आपका Solid Projection. तो अब हमारा जो टॉपिक है वो है हमारा Solid Projection. Solid Projection. अब बात यहां ध्यान दीजिएगा कि क्या बोला गया है, Solid Projection. तो मैंने एक चीज हमेशा आपको समझाया कि Solid Projection है क्या, तो समझिएगा फिर से एक बार कि जब हम लोग पॉइंट की बात करते हैं, पॉइंट की बात करते हैं तो एक सिंगल पॉइंट, जब हम लाइन की बात करते हैं तो कई सारे पॉइंट्स आपस में जुड़ के एक आपका लाइन लाइन बन जाता है, और कई सारे लाइन आपस में जुड़ के एक प्लेन बन जाते हैं, और कई सारे प्लेन्स आपस में जुड़ के एक सॉलिड बन जाता है। ये देख सकते हैं कि पॉइंट से लाइन बना, लाइन से प्लेन बना, प्लेन से सॉलिड बना। यानी कि इसीलिए मैं कोई भी आप लोग समझते हैं और सोचते हैं गलत कि ये आपका सीरीज कैसे है, ये जो प्रोजेक्शन का सीरीज है, पहले पॉइंट पढ़ते, फिर लाइन पढ़ते, फिर प्लेन पढ़ते, फिर सॉलिड क्यों पढ़ते हैं। तो सिस्टम इसीलिए ये फॉलो किया गया क्योंकि पॉइंट से कई सारे पॉइंट्स आप ज्वाइन करोगे तो एक लाइन बनेगा, कई सारे लाइंस आपस में ज्वाइन करेंगे तो एक प्लेन बनेगा, और कई सारे प्लेन आपस में ज्वाइन करेंगे तो सॉलिड बनेगा। इसीलिए गलती से भी आप पहले, जैसे कई बार बच्चे तैयारी करते हैं अपने एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन करते हैं कभी भी, तो क्या करते हैं कि बच्चे कोई भी टॉपिक पहले पढ़ लेते हैं। तो देखो कोई भी चीज का एक सिस्टमेटिक वे होता है, एक सीरियल होता है कि ये सीरीज में पढ़ना चाहिए, ठीक है। हम पहले क्लास एट तो पढ़े नहीं होंगे, क्लास वन से लेकर क्लास वन टू थ्री फोर ऐसे करते हुए हम लोग यहां तक पहुंचे होंगे।
अब कोई बच्चा अगर कल डायरेक्ट हमारा क्लास एट पढ़ ले तो क्लास वन का जब कंसेप्ट ही उसके पास नहीं है, टू का नहीं है, थ्री का नहीं है, तो क्लास एट कैसे पढ़ सकता है? सेम वे जब तक आपके पास पॉइंट प्रोजेक्शन का कंसेप्ट क्लियर नहीं है, लाइन नहीं क्लियर है, प्लेन क्लियर नहीं है, आप सॉलिड कैसे पढ़ सकते हैं? तो इसीलिए हर चीज को अगर जो हमारा फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, जो भी हमारे दर्शक फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं, वो सारे दर्शक लोग से एक चीज मैं कहना चाहूंगा कि आज का वीडियो जरूर देखें, आज का वीडियो जरूर देखें, लेकिन आज के वीडियो देखने से पहले आप लोग पुराने वीडियोस में जाइए, वहां पॉइंट प्रोजेक्शन के क्वेश्चन होंगे, पॉइंट प्रोजेक्शन के कंसेप्ट होंगे, पॉइंट प्रोजेक्शन पढ़िए, पॉइंट प्रोजेक्शन के बाद आप लाइन प्रोजेक्शन पढ़िए, लाइन प्रोजेक्शन के बाद आप प्लेन पढ़िए, और तब हमारा आज का Solid Projection देखेंगे, तब आपको सारी चीजें धीरे-धीरे क्लियर होगी। क्योंकि बहुत सारी चीजें जो है बेसिक्स जो है वो आपका वहीं से यूज यहां पे किया जाएगा। जो हम लोग वहां पे यूज किए थे, जो वहां पे समझे थे, वो चीज हम इसको यहां पे यूज करेंगे। तो इसीलिए अगर इसको Solid Projection को अच्छे से समझना है तो पहले पॉइंट समझिए, लाइन समझिए, फिर प्लेन समझिए, तब सॉलिड पे आइए, ठीक है। तो चलिए Solid Projection का हम लोग आज वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं। तो पहले ये चीज समझते हैं कि Solid Projection में कुछ कुछ चीजें जो बारीकियां हैं, जो ट्रिक्स हैं, जो हमको इजी पड़ेगा। देखिए नॉर्मल हम लोग बुक पढ़ते हैं, लेकिन बुक में क्या होता है, एकदम सिंपल शॉर्ट दे दिया रहता है, बहुत चीज के अंदर ट्रिक्स भी होते हैं जिससे आप एग्जाम में जल्दी से जल्दी और इजीली कवर कर सके किसी भी क्वेश्चन को। तो कुछ ट्रिक्स जानेंगे, कुछ तरीके जानेंगे। तो चलिए देखते हैं कि आपका याद करिए Plane Projection पढ़े थे, तो Plane Projection में मैंने एक वर्ड बोला था कि जो हमारा कंडीशन फिट होगा वो हमारा Plane Projection में कहां फिट होता है, लेफ्ट साइड। Plane Projection में कहां फिट होता है, लेफ्ट साइड, ठीक है। और सॉलिड में कहां फिट होगा, ये ध्यान रखिए, राइट साइड। राइट साइड आपका कंडीशन फिट होगा, ठीक है। तो राइट साइड आपका सॉलिड में फिट होगा और लेफ्ट साइड आपका प्लेन में फिट होगा। तो इस चीज को याद रखिए, जो हम लोग कंडीशन हम लोग बनाते थे तो हम लोग पहले सबसे पहले जो कंडीशन दिया रहता था तो हम लोग को यह देखना रहता था कि जो कंडीशन दिया है प्लेन में हमको कहां रखना है, तो लेफ्ट साइड। अब बहुत जो नए हमारे कल स्टूडेंट्स होंगे जो देख रहे होंगे उनको ये नहीं समझ में आएगा सर ये लेफ्ट साइड राइट साइड क्या कंडीशन की बात कर रहे हैं। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि आप थोड़ा सा पुराने वीडियोस पे फोकस करें तो आपको वहां समझ में आएगा कि मैं किस कंडीशन की बात कर रहा हूं, क्या टॉपिक की बात कर रहा हूं, ठीक है। तो अभी हमारा सॉलिड जो है हमारा राइट साइड में फिट होगा। अब जो भी कंडीशन दिया रहेगा हम उसको कहां प्रेफरेंस देंगे, राइट साइड में सॉलिड के लिए, ठीक है। तो चलिए हम सॉलिड का है, इस पे दो चीजें इंपॉर्टेंट है सॉलिड में। दो चीजें क्या इंपॉर्टेंट है कि आपका जो कोर्स है वो बेसिकली सॉलिड तो बहुत टाइप्स के सॉलिड होते हैं, मगर हमारे कोर्स में सिर्फ दो सॉलिड्स है। अब वो दो सॉलिड्स क्या है उसको देखते हैं। तो दो टाइप्स के हमारे सॉलिड है, दो टाइप्स के हमारे सॉलिड है। सॉलिड वैसे बहुत टाइप्स के होते हैं, बट दो टाइप के सॉलिड हमारे कोर्स में पढ़ना रहता है। जो भी हमारे engineering graphics का कोर्स होता है उसमें दो टाइप्स के सॉलिड पढ़ने पड़ते हैं। पहला क्या होता है आपका प्रिज्म और दूसरा होता है पिरामिड। ये दोनों वर्ड से आप लोग बहुत अच्छे से मतलब नॉलेज होगा। ये दोनों वर्ड का आपको बहुत अच्छे तरीके से आपको एग्जाम्पल भी मालूम होगा और नॉलेज भी बहुत अच्छा होगा। पिरामिड आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा और प्रिज्म भी बहुत बार सुने होंगे। प्रिज्म देखिए, बेसिकली मैं बता रहा हूं, प्रिज्म जो है बहुत लोग के दिमाग में एक गलत कंसेप्ट है प्रिज्म का। ऐसा नहीं है कि जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं उनके गलत कंसेप्ट है उनके दिमाग में तो गलत जा रहे हैं। बात यह है कि जब हम लोग बचपन में याद करिए, जब क्लास इलेवन ट्वेल्थ में हम लोगों ने प्रिज्म यूज किए थे फिजिक्स में, ठीक है, तो laws of reflection and refraction के लिए हम लोग जब प्रिज्म यूज करते थे तो हम लोग जो प्रिज्म मिलता था तो हमारे दिमाग में जो प्रिज्म का डिजाइन है वो कुछ ऐसा है कि प्रिज्म ऐसा होता है। और बहुत लोगों को अगर मैं बोलूंगा कि प्रिज्म ऐसा ना हो कि ऐसा होता है तो वो बोलेंगे सर गलत है, ठीक है। अब ये मैं समझाऊंगा है क्या ये चीज। अब बात ये आती है कि प्रिज्म भी आप जानते हैं कि प्रिज्म देखे भी आप लोग, प्रिज्म होता क्या है आप लोग ये भी देखे और यूज भी किए। पिरामिड, इजिप्ट का पिरामिड, मिस्र का पिरामिड आप लोगों ने सुना है। तो ये जो दोनों आपका सॉलिड का जो आपका पार्ट्स है, इन दोनों सॉलिड के पार्ट्स में आपको अलग-अलग फेसेस होते हैं, अलग-अलग अलग सरफेस होता है, अलग-अलग मतलब डिजाइन्स होते हैं, उन सबको हम लोग को डील करना रहता है। तो जैसा कि आप प्रिज्म की बात करें तो प्रिज्म में भी आपको बहुत सारे टाइप्स के पढ़ने पड़ेंगे। वही आपका पहला आपका हो गया हेक्सागोनल, हेक्सागोन, फिर आपका पेंटागोन, उसके बाद आपका स्क्वायर, स्क्वायर भी हो सकता है, रेक्टेंगल भी हो सकता है, उसके बाद आपका सर्कल, सर्कल भी हो सकता है, सेमी सर्कल भी हो सकता है, उसके बाद ट्रायंगल, मतलब बहुत टाइप के आपको सरफेस के साथ डील करना पड़ सकता है, ठीक है। तो ध्यान देखिए, प्रिज्म में मैंने क्या कहा, हेक्सागोन, पेंटागोन, स्क्वायर या रेक्टेंगल भी हो सकता है, सर्कल, सेमी सर्कल भी हो सकता है, ट्रायंगल भी हो सकता है। सेम सारे मटेरियल, सेम सारे आपके पिरामिड में भी आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सेम चीज। तो इसको अगर मैं नाम बोलूं तो कैसे नाम यूज करूंगा, hexagonal prism, pentagonal prism, square prism, rectangular prism, circle prism, circular prism, semi circle prism and triangular prism. Same अगर मैं को क्वेश्चन आएगा पिरामिड के रेस्पेक्ट में तो क्वेश्चन क्या होगा, hexagonal pyramid, pentagonal pyramid, Square pyramid, rectangular pyramid, circular pyramid, semi circular pyramid और ट्रायंगुलर पिरामिड, ठीक है। तो ये सारी चीजें इसके साथ भी एप्लीकेबल है, पिरामिड के साथ भी, और सारी चीजें आपके प्रिज्म के साथ भी एप्लीकेबल है। तो अब बात होता है कि प्रिज्म क्या होता है, पिरामिड क्या होता है। आप लोगों ने अभी तक जो चीजें करते आपने पढ़ी है, आपके दिमाग में एक आइडिया तो होगा ही होगा कि पिरामिड क्या होता है, प्रिज्म क्या होता है। तो मैं बताता हूं कि पिरामिड क्या है, प्रिज्म क्या है, बाय ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट आपको दिखा के बताता हूं ताकि और अच्छे से क्लियर हो। तो अभी हम लोग समझेंगे बाय ऑब्जेक्ट, लेकिन ऑब्जेक्ट से समझने से पहले हम लोग पहले ये देख, ध्यान देते हैं, एक छोटा सा क्वेश्चन है कि हमारा जो मोबाइल होता है, मोबाइल कौन सा हमारा पार्ट होगा, प्रिज्म होगा कि पिरामिड होगा? तो पहले देख लेते हैं प्रिज्म क्या होता है। प्रिज्म क्या होता है, प्रिज्म सही समझिएगा। प्रिज्म जो होता है इसका बेस एंड टॉप दोनों के दोनों सेम सरफेस होते हैं, सेम आपका मतलब सेम बोल सकते हैं शेप होता है। जैसे अगर मैं बोलता हूं कि हेक्सागोन आपका इसका बेस है तो हेक्सागोन इसका आपका टॉप भी होगा। अगर मैं बोलता हूं पेंटागोन, तो पेंटागोन अगर इसका बेस है तो पेंटागोन इसका टॉप होगा। तो जो भी ऑब्जेक्ट होगा वो अगर मैं उसको बोलता हूं प्रिज्म बोल रहा हूं, तो प्रिज्म का डेफिनेशन क्या होता है कि जो सरफेस उसका नीचे होगा, यानी कि अगर पेंटागोन नीचे होगा बेस पे तो टॉप भी आपका पेंटागोन होगा, हेक्सागोन बेस पे होगा तो टॉप भी हेक्सागोन होगा। मतलब जैसा आपका नीचे शेप होगा सेम शेप आपका टॉप पे भी होगा। तो वो ऑब्जेक्ट क्या कहलाएगा आपका, प्रिज्म। सेम यहां पे अगर मैं पिरामिड की बात करूं तो पिरामिड में ध्यान दीजिएगा, जैसा कि आप लोगों ने मिस्र के पिरामिड देखे हैं तो मिस्र का पिरामिड कुछ ऐसा टाइप का आपको दिखा होगा। तो पिरामिड में देखिए ध्यान समझिएगा, पिरामिड इसी के कंसेप्ट पे है कि पिरामिड में क्या होता है, जो बेस होता है वो आपका एक शेप होता है, कोई शेप हो सकता है, शेप मतलब कोई भी शेप, स्क्वायर हो सकता है, रेक्टेंगल हो सकता है, ट्रायंगल हो सकता है, पेंटागन हो सकता है, हेक्सागोन हो सकता है, एनी शेप। मगर जो टॉप होगा, टॉप पे सिर्फ और सिर्फ एक क्या होगा, एपेक्स होगा। एपेक्स मतलब एक आपका पॉइंट होगा, एक पॉइंट होगा। जैसा कि यहां पे देख सकते हैं, यहां पे एक पॉइंट है, ठीक है। जैसा आपका यहां पे एक पॉइंट है और नीचे आपका एक सरफेस है, या आप बोल सकते हैं शेप है, सेम उसी तरीके से आपका कोई भी शेप हो सकता है, चाहे वो पेंटागन की बात कर लें, चाहे हेक्सागोन की बात कर लें, कोई भी शेप हो सकता है। बस टॉप पे क्या होना चाहिए, एपेक्स होना चाहिए, ना कि सेंटर पॉइंट होना चाहिए, पॉइंट होना चाहिए, ठीक है। और यहां पे क्या होता है, बेस और टॉप दोनों आपका क्या होगा, शेप होगा। और कौन सा शेप होगा, सेम शेप होगा।
दोनों सेम शेप रहेगा। अगर हेक्सागोन है तो हेक्सागोन, पेंटागोन है तो पेंटागोन, सभी में, ठीक है। अब हम लोग एक चीज, छोटा सा क्वेश्चन है कि हम लोग मोबाइल यूज करते हैं। अब मोबाइल क्या है? मोबाइल हमारा प्रिज्म में आएगा कि पिरामिड में आएगा? तो ध्यान से देखिए, अगर मैं मोबाइल की बात करूं तो मोबाइल का कुछ ऐसा आपका स्ट्रक्चर होता है, ये आपका मोबाइल कुछ ऐसा टाइप का स्ट्रक्चर रहता है देखने में। आपका मोबाइल जो होता है इस टाइप का स्ट्रक्चर रहता है। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे? ऊपर भी रेक्टेंगल है और नीचे बेस में भी रेक्टेंगल है। तो ये क्या है आपका प्रिज्म है। कौन सा प्रिज्म है? रेक्टेंगुलर प्रिज्म, ठीक है। तो आप चलिए ऑब्जेक्ट कुछ देखते हैं जो हमारे आ, मतलब पॉइंट ऑफ जो करते हैं आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्ट्स हैं उनको देखते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं प्रिज्म। प्रिज्म में क्या होता है उसे देखेंगे। जैसे कि ये आप देख सकते हैं कि हेक्सागोनल प्रिज्म है। ध्यान से देखेंगे तो इसका जो सरफेस है ये आप देख सकते हैं, जो आपका बॉटम है ये आपका हेक्सागोन है। इसे ध्यान से देखेंगे तो ये आपका जो आपका इसका बॉटम है ये हेक्सागोन है, और ये जो व्हाइट कलर का इसका टॉप दिख रहा है ये भी आपका हेक्सागोन है, ठीक है। और इसे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सारे पॉइंट्स एक दूसरे के पॉइंट से जुड़े हुए हैं, ठीक है। नीचे बेस भी हेक्सागोन, टॉप भी हेक्सागोन, तो ये कौन सा ऑब्जेक्ट हो गया? इसे बोलेंगे हम लोग हेक्सागोनल प्रिज्म। सेम अगर मैं बात करूं जो ट्रायंगल है, तो ये देखिए ध्यान से, ये ट्रायंगल आप देख रहे हैं और ट्रायंगल आप यहां पे भी देख रहे हैं। तो बेस में भी ट्रायंगल, टॉप में भी ट्रायंगल, और इनको अगर मैं इस तरीके से रखूं तो ध्यान से देखिए हर पॉइंट एक दूसरे के पॉइंट से मैच है, टॉप का बॉटम से मैच है। और ये आपका क्या हो गया? हेक्सागोन, सॉरी हेक्सा बोल रहा हूं, ट्रायंगुलर प्रिज्म। सेम वे ये पेंटागन है, ये क्या आपका पेंटागन है। ध्यान से देखिए ये आपका एक पेंटागोनल सरफेस दिख रहा है, सेम आपका पेंटागन आपको यहां पे भी नजर आ रहा है। तो ये क्या है आपका पेंटागन बेस पे भी है, पेंटागन टॉप पे भी है। तो ये अगर ऑब्जेक्ट की हम बात करें तो ये किस ऑब्जेक्ट को क्या बोलेंगे, इसे हम लोग पेंटागोनल प्रिज्म बोलेंगे, ठीक है। सेम वे अब सर्कल की मैं बात करूं, सर्कल प्रिज्म की, तो ये देखिए आपका ये सर्कल का आप देखेंगे सरफेस सर्कल है, दोनों सरफेस सर्कल है, टॉप भी आपका सर्कल है और बॉटम भी सर्कल है। तो इस ऑब्जेक्ट को ध्यान से देखेंगे तो ये आपका ऑब्जेक्ट जो है इसको हम लोग क्या बोलेंगे, सर्कुलर प्रिज्म। एक चीज ध्यान रखिएगा, बहुत एक चीज मैं नोट करता हूं उसको ध्यान रखिएगा।
आपका क्वेश्चन में कई बार सर्कुलर प्रिज्म ना बोल के क्वेश्चन में आपका सिलेंडर भी क्वेश्चन में बोला जाता है, और आप ध्यान से देख सकते हैं कि ये आपका सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट जैसा ही तो है, तो इसीलिए क्वेश्चन में आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि आपका सर्कुलर प्रिज्म ना बोल के सिलेंडर क्या बोल दिया। तो सिलेंडर का मतलब भी आपका सर्कुलर प्रिज्म ही है, सिलेंडर का मतलब भी आपका सर्कुलर प्रिज्म ही है। ठीक एक ऐसे ही एक और पॉइंट आता है जिसे हम लोग बोलते हैं स्क्वायर प्रिज्म। अगर मैं बात कर रहा हूं स्क्वायर प्रिज्म की बात कर रहा हूं तो ध्यान से समझिएगा, अगर ये स्क्वायर प्रिज्म है और इसकी आपकी हाइट कुछ नहीं दी गई है, ये आपका बोला गया है कि स्क्वायर प्रिज्म की जगह अगर मैं बात कर लूं, क्वेश्चन में दिया गया है क्यूब या बोलते हैं क्यूबॉइड, तो अगर क्यूब बोले क्यूबॉइड बोले तो बात एक ही है आपका, वो क्या है, स्क्वायर प्रिज्म ही है। क्यूब मतलब क्यूब, क्योंकि आपका क्यूब का सरफेस क्या देखते हैं हम लोग, एक आपका स्क्वायर सरफेस ही तो होता है क्यूब में, तो आपका इसीलिए क्यूब बोले तो भी आपका स्क्वायर प्रिज्म ही है। डायरेक्ट आपका स्क्वायर प्रिज्म भी दे सकता है नाम और आपका क्यूब भी बोल सकता है, ठीक है। इसमें भी आपका सर्कुलर प्रिज्म बोल सकता है या तो सिलेंडर भी बोल सकता है। इस चीज का ध्यान रखें, क्वेश्चन में घुमाने के लिए कई बार क्वेश्चन में आपका सिलेंडर बोल देता है सर्कुलर प्रिज्म की जगह। चलिए अब हमारा नेक्स्ट जो है वो है आपका पिरामिड। अब पिरामिड में ध्यान देंगे कि जैसा कि नाम है आपका हेक्सागोनल पिरामिड, तो हेक्सागोनल में देखिए ध्यान से, सरफेस इसका आप देखेंगे तो एक हेक्सागोन है, एक दो तीन चार पांच छह, छह सरफेस है आपके, छह आपके लाइंस हैं, छह लाइन से मिलके आपका एक हेक्सागोन रेडी हुआ है। बेस आपका कैसा है आपका, ये बेस कैसा है आपका, हेक्सागोन है, मगर टॉप कैसा है, ध्यान से देखिए टॉप कैसा है, एक एपेक्स है। इस एपेक्स से सारे पॉइंट्स को आपस में जोड़ा गया, तब ये क्या बना आपका, पिरामिड बना। कौन सा पिरामिड, हेक्सागोनल पिरामिड। ये कौन सा पिरामिड बना, हेक्सागोनल पिरामिड। ये चारों तरफ से देखेंगे तो आपका कैसा दिख रहा है, आपका एक पिरामिड जैसा दिख रहा है, मगर हेक्सागोनल पिरामिड। सेम वे अगर मैं बात करूं स्क्वायर पिरामिड का, तो देखिए बेस आपका कैसा है, स्क्वायर है, पूरा आपका बेस कैसा दिख रहा है, स्क्वायर दिख रहा है, और टॉप कैसा दिख रहा है, एक पॉइंट दिख रहा है। और इसको हर पॉइंट को, बेस के हर पॉइंट को एपेक्स से जोड़ दिया गया, तो ये क्या बन गया आपका, square pyramid. Same way triangular pyramid, base triangle, top टॉप क्या है आपका? एपेक्स है, सभी को जोड़ दिया गया तो क्या बन गया आपका? Triangular pyramid. सेम वे ये आपका सर्कल है, ध्यान समझिएगा, ये आपका क्या है? सर्कल है। सर्कल का टॉप क्या है? एक एपेक्स है या एक पॉइंट है, इससे इसको जोड़ा गया तो क्या बन गया आपका? सर्कुलर पिरामिड। मगर ध्यान दीजिएगा, इसी को कई बार हम लोग क्या बोलते हैं? कोन भी बोलते हैं, इसी को हम लोग कई बार क्या बोलते हैं? जोकर कैप भी बोलते हैं। तो क्वेश्चन में आपका बोल सकता है, क्वेश्चन में आपका ये चीज बोल सकता है कि आपका कोन दिया है, तो कोन का मतलब कुछ और नहीं है, कोन का मतलब है कि आपका क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? Circular pyramid. Circular pyramid, circular pyramid का मतलब ही होता है आपका कोन। तो इसलिए यह इस चीज को ध्यान दीजिएगा कि आपका क्वेश्चन कई बार क्या होता है, Solid Projection में क्वेश्चन का नेमिंग जो होता है, जो आपके ऑब्जेक्ट्स है उसका नाम चेंज करके देता है, तो कई बार क्वेश्चन में क्या होता है, हमको कंफ्यूजन होता है, ठीक है। तो ये चीज आपका ध्यान रखेंगे, कोन क्या होता है, सिलेंडर क्या होता है, क्यूब क्या होता है। तो इस तरीके से आपका ये जो भी है आपने तो ये समझ लिया। अब चलिए थोड़ा सा देखते हैं कि ये ड्राइंग बनता कैसे। तो अब देखते हैं हम लोग कि जो रियल में डायग्राम बनेगा, जो हमको मेन हमको डायग्राम बनाना है, जो हमको मेन ड्राइंग बनाना है, वो बेसिकली बनेगा कैसे, ठीक है। तो सबसे पहली बात होती है कि मैं हेक्सागोन की बात करूं, ये अगर आपका हेक्सागोनल प्रिज्म की बात करूं तो नीचे आपका सरफेस क्या है आपका, ये आपका सरफेस है, आपका हेक्सागोन है। और अगर आप फ्रंट से देखेंगे, ध्यान से देखिए, तो आपको सिर्फ और सिर्फ क्या मिलेगा, ये सिंगल सिंगल लाइंस मिलेंगे। तो सेम वे हम लोगों ने यहाँ पे अप्लाई किया, ध्यान देंगे कि आपका ये क्या है, आपका बेस पे क्या है, आपका एक हेक्सागोनल सरफेस दिख रहा है, शेप दिख रहा है, और ये सारी लाइंस क्या है आपका, जो आपका ये हाइट है, ये जो आपका हाइट है वो आपकी क्या है, लाइंस है। ये जो आपकी हाइट दिख रहे हैं ये आपका क्या है, लाइंस है। तो ये कितने के इक्वल होगा, ये जो हाइट है ये बेसिकली कितने के इक्वल होगा, तो ये इक्वल होगा इस हाइट के इक्वल, ठीक है। ये जो आपका हाइट है इसके इक्वल होगा ये आपका हाइट, जितना भी आपको हाइट दिया हो, 65 mm, 75 mm, 80 mm, 100 mm, जो भी आपको हाइट दिया हो उस हाइट के हिसाब से ये आपका हाइट है। बट अब इसमें बात एक चीज और ध्यान देनी है कि इसमें सर आपने सरफेस बोला कि नीचे आपका हेक्सागोन है, टॉप पे हेक्सागोन है, तो टॉप पे तो हेक्सागोन दिख नहीं रहा है, तो बात सही है। क्या आप सामने से देखोगे तो आपको हेक्सागोन दिख रहा है क्या? हेक्सागोन नहीं दिख रहा है। तो एक चीज याद रखिएगा, आप लोगों को मैंने पॉइंट प्रोजेक्शन में पहले बताया था कि जो फर्स्ट क्वाड्रेंट वाला सिस्टम होता है, जिसमें हमारा क्या होता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में एचपी आपका क्या होता है, नीचे होता है, और वीपी क्या होता है, ऊपर होता है। तो वीपी पे क्या बनता है आपका, फ्रंट व्यू बनता है, और एचपी पे क्या बनता है आपका, टॉप व्यू बनता है। अब हमने जो ये कंडीशंस बनाए हैं इस पे ध्यान दीजिएगा, ये सारे के सारे जो कंडीशंस हैं ये जो सारे कंडीशंस हैं ये एचपी के रेस्पेक्ट में है। किसके रेस्पेक्ट में है? एचपी के रेस्पेक्ट में है। अगर आप ध्यान से देखिए Plane Projection में मैंने बताया था कि जो भी आपका कंडीशन दिया रहेगा उसके अकॉर्डिंग हमको बनाना है। तो देखिए हमारा एक चीज ध्यान रखिएगा कि ये ऊपर का पोर्शन क्या होता है वीपी, और नीचे का पोर्शन क्या होता है एचपी। क्यों? क्योंकि हम लोग फर्स्ट एंगल प्रोजेक्शन में आप वर्क करते हैं, तो नीचे का पोर्शन क्या होता है एचपी, और नीचे क्या बनता है आपका टॉप व्यू। एचपी में क्या बनता है आपका टॉप व्यू, और वीपी में क्या बनता है आपका फ्रंट व्यू। तो ऊपर जो बनेगा वो क्या होगा आपका फ्रंट व्यू, नीचे क्या होगा आपका टॉप व्यू। बट अभी फ्रंट व्यू और टॉप व्यू को हटा के हम लोग बात करते हैं कि कंडीशंस क्या बोल रहा है। तो एचपी पे बात कर रहा है, जो भी कंडीशन है आपका ध्यान से देख सकते हैं कि मेन जो ऑब्जेक्ट है वो आपका एचपी पे बना हुआ है। देखिए हेक्सागोन एचपी बना है, स्क्वायर एचपी बना है, ट्रायंगुलर एचपी बना है, पेंटागन एचपी बना है। अब बात आती है कि सर एचपी पे तो बना है, और मैंने क्या कहा था कंडीशंस जो होता है वो आपका क्या होता है प्लेन में लेफ्ट साइड और आपका सॉलिड में राइट साइड। तो यहां देखेंगे तो अगर मैं इस हेक्सागोन की बात करूं तो ये कौन सा कंडीशन होगा? ये कंडीशन होगा a corner in the HP, a corner, a point in the HP. तो देखिए लेफ्ट साइड में नहीं, यहां इस बार देखेंगे राइट साइड में। तो इसके राइट साइड में ध्यान से देखिए आपका क्या दिख रहा है, एक पॉइंट या एक कॉर्नर दिख रहा है। तो ये आपका सेटिस्फाई किया कंडीशन को, ठीक है। अब क्वेश्चन देखिए, मैं पहले बता देता हूं आपको कि आप ये मत समझिएगा कि एक इसमें ट्रायंगल भी है आपका, ये पिरामिड भी है, प्रिज्म भी है। क्या है कि नंबर ऑफ फिगर्स अगर हम बनाने चले तो बहुत ज्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा और उसको मतलब एक्सप्लेनेशन वही बोरिंग ही हो जाएगा और कुछ होगा नहीं। तो हम क्या कर रहे हैं कि यही चार फिगर्स में हम सारे चीज हम यहाँ समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ये चार फिगर को यूज करके हम सारा चीज समझने की यहाँ कोशिश करेंगे। तो वैसे ही एक मैंने कंडीशन बनाया, पहला जो आप क्वेश्चन देख रहे हैं या पहला जो फिगर देख रहे हैं ये किस कंडीशन पे है, a corner in the HP. तो ये कॉर्नर इन द एचपी है। तो आपका देखिए फिगर जो है हेक्सागोन जो है कॉर्नर में बना हुआ है, कॉर्नर बना हुआ है आपका राइट साइड में, ठीक है। वैसे ही आपका यहाँ पे क्या है, ये क्या था हेक्सागोनल प्रिज्म, अब ये क्या है आपका स्क्वायर पिरामिड। तो ध्यान से देखिए पिरामिड का शेप तो बना हुआ है, पिरामिड का शेप बना हुआ है, लेकिन ये कंडीशन कौन सा कंडीशन होगा, ये होगा a side, a base of side in the HP. तो देखिए ये आपका a base of side in the HP का कंडीशन दिख रहा है, ठीक है। वैसे अगर हम इस पे मूव करें तो ये कैसा है आपका, ध्यान से देखेंगे तो ये है आपका ट्रायंगल। तो इसमें आपको कौन सा कंडीशन दिख रहा है, ये दिख रहा है a corner in the HP. तो देखिए आपके राइट साइड में कॉर्नर है, ठीक है। तो ये कौन सा कंडीशन होगा, a corner in the HP. और आपका ये क्या है, आपका ट्रायंगुलर पिरामिड है। सेम वे अगर हम यहां बात करें तो ये आपका क्या है, पेंटागन है, तो पेंटागोनल प्रिज्म है, पिरामिड नहीं है, प्रिज्म है। तो ये कौन सा कंडीशन होगा, a side in the HP. तो देख सकते हैं मैंने लगभग कोशिश किया कि इन चार फिगर में सारे चीज को कवर कर दूं। तो इसीलिए देखिए कॉर्नर केस भी मैंने यूज किया है, साइड केस भी यूज किया है, आपका दोनों हर केस मैंने यूज किया है, ठीक है। पिरामिड भी है, प्रिज्म भी है।
अब एक चीज ध्यान दीजिएगा कि जो भी हमने बनाया है उसमें हाइट यूज हो रहा है। नीचे तो सरफेस मैंने यूज किया सो यूज किया है, काम खत्म। अगर बोलता है पेंटागोनल पिरामिड तो पेंटागन तो मुझे बनाना है, और पेंटागन का मुझे साइज दिया रहेगा तो पेंटागन तो मैं बना दूंगा। हेक्सागोनल पिरामिड, हेक्सागोन दिया रहेगा, हेक्सागोन मैं बना दूंगा। इन द एचपी बोलेगा तो नीचे बना दूंगा, इन द वीपी बोलेगा तो यही फिगर को उलट दूंगा, पलट दूंगा। ये आपका ऊपर चला जाएगा, ये आपका नीचे आ जाएगा। लेकिन यहां पे एक चीज आप ध्यान दे रहे होंगे कि जो ये पार्ट है, ये ऊपर वाला पार्ट जो आप ध्यान दे रहे हैं, सरफेस के बाद ये जो ऊपर वाला पार्ट है, इसकी एक हाइट है, सब में देख सकते हैं इसकी एक हाइट है। ये जो हाइट होती है ये आपका जो होता है एक्सियल हाइट होता है। एक्सियल मतलब सेंट्रोइडल एक्सिस हाइट होती है। ये जो आप देख रहे हैं, ये वाला जो लाइन देख रहे हैं, ये क्या है आपका सेंट्रोइडल एक्सिस है। अच्छा, ये सेंट्रोइडल एक्सिस कैसे निकलेगा हम आगे आने वाले वीडियोस में जरूर बताएंगे, नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा मैं। पहले अभी हम लोग यहाँ पे सिर्फ समझ रहे हैं ये सेंट्रोइडल एक्सिस कैसे निकलेगा, नेमिंग कैसे होगा, आपका प्रॉपर नेमिंग कैसे करेंगे, वो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो अभी समझेंगे कि ये जो होता है, ये जो हाइट होता है, क्वेश्चन में हमको क्या चीज दी रहेगी, एक तो दिया रहेगा कि सेंट्रोइडल एक्सिस का हाइट क्या है या एक्सियल हाइट क्या है, तो ये रहा एक्सियल हाइट, और सरफेस का या कहते ऑब्जेक्ट का कहते साइड दिया रहेगा, तो ये रहा ऑब्जेक्ट का साइड, ठीक है। तो क्वेश्चन में एक चीज ध्यान रखिएगा कि अगर एक्सियल हाइट दे दिया है, इसका मतलब आपका Solid Projection की बात कर रहा है। अगर बोलता है अब pentagonal prism side 20 mm, 30 mm, whatever and axial height और हाइट ऑफ द ऑब्जेक्ट, तो वो समझ लीजिएगा वो आपका उसका क्या दिया, सेंट्रोइडल एक्सिस दिया है, ठीक है। सेंट्रोइडल एक्सिस कैसे बनेगा, हर फिगर में सेंट्रोइडल एक्सिस कैसे बनेगा वो हम आपको बना के दिखाएंगे। उसके बाद नेमिंग कैसे होगा प्रॉपर वो भी हम आपको बना के दिखाएंगे, लेकिन हम इसको नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आज के वीडियो में सिर्फ ये समझने की कोशिश करिए कि आपका जो ऑब्जेक्ट होता है बनता कैसे है, ठीक है। ये केस क्या है, सारे के सारे इन द एचपी का केस है। अब इसी फिगर को हम लोग इन द वीपी में खेले, इन द वीपी में, तो ये सारे के सारे जो ऑब्जेक्ट हैं, जैसे कि पेंटागन हो गया, हेक्सागोन हो गया, ट्रायंगुलर हो गया, आपका सर्कुलर हो गया, स्क्वायर हो गया, ये सारी चीजें कहां बन जाएंगी, ऊपर यानी फ्रंट व्यू में। और ये जो आपका पोर्शन दिख रहा है ये कहां बनेगा, नीचे, यानी उसका टॉप व्यू में, ठीक है। तो मैं जो इसका वीपी वाला पार्ट है उससे मैं आपको ड्राइंग कॉपी में करके दिखाता हूं और इसको भी मैं करके दिखाता हूं कि कैसे बनेगा, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you very much and please keep watching our videos till the end and keep sharing. Thank you very much.